ऑक्सीटोसिन हार्मोन सिक्रेशन करने वाली कौन सी ग्लैंड है? तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन का सिक्रेशन होता है पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि है जिसे मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। आंसर होगा पीयूष ग्रंथि। मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से हार्मोन के स्राव को नियंत्रित करती है? तो ये होती है हाइपोथैलेमस। देखिए, जो पीयूष ग्रंथि है, पीयूष ग्रंथि होती है वो क्या करती है? ग्रोथ हार्मोन का बैलेंस बनाने के लिए महत्वपूर्ण होती है। लेकिन यहाँ पर बात की गई है कि पीयूष ग्रंथि से जो सिक्रेशन होता है हार्मोन का, उसको कंट्रोल कौन करता है? तो उसको कंट्रोल करने का काम करती है हाइपोथैलेमस। इसीलिए हाइपोथैलेमस को क्या कहा जाता है? हाइपोथैलेमस को मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड के नाम से जाना जाता है। तो इसको आप याद रखिएगा कि मास्टर ग्लैंड के नाम से पीयूष ग्रंथि जानी जाती है, लेकिन मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड के नाम से हाइपोथैलेमस को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी ग्लैंड है जो एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन मतलब बहिर्स्रावी ग्रंथि और अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में व्यवहार नहीं करती है? तो यहाँ पर आंसर जो होगा वो होगा पीयूष ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन निम्नलिखित में से किसकी वृद्धि को नियंत्रित कर उत्तेजित करते हैं? तो यहाँ जो आंसर होगा वो होगा पिट्यूटरी ग्लैंड। वृद्धि कर हार्मोन बनाया जाता है। जो ग्रोथ हार्मोन होता है वो कहाँ किसके द्वारा स्रावित होता है? तो पीयूष ग्रंथि के द्वारा। आप बिल्कुल पीयूष ग्रंथि और ग्रोथ हार्मोन बिल्कुल आप ऐसे पढ़ लीजिएगा क्योंकि इससे प्रश्न पूछे ही जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र रूप में कार्य करती है? तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा डी, परावटु या पैराथायरॉयड होना चाहिए यहाँ पर। इंसुलिन एक प्रकार का क्या है? इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन है, काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है ये। इंसुलिन का आविष्कार किसने किया है? तो इसको हमने पहले भी डिस्कस किया था कि इंसुलिन, आप सभी जानते होंगे कि यदि बॉडी में इंसुलिन का कंसंट्रेशन बिगड़ता है तो क्या होती है? डायबिटीज़ होती है। तो इंसुलिन, यदि इंसुलिन प्रॉपर मात्रा में है तो क्या है, बैटिंग जो होगी वो बेस्ट तरीके से होगी। तो इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था? बैटिंग और बेस्ट ने किया था। इंसुलिन निम्नलिखित में से कौन सी धातु पाई जाती है? तो इंसुलिन में जिंक जो एलिमेंट होता है वो पाया जाता है, इसको याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि इंसुलिन बनाती है? तो इंसुलिन बनाने का काम किसके द्वारा किया जाता है? पेनक्रियास के द्वारा इंसुलिन बनाया जाता है। निम्नलिखित में से किस कोशिका से इंसुलिन का सीक्रेशन होता है? तो ये आपने पढ़ा होगा जो बीटा सेल्स होती हैं पेनक्रियास की, उसके द्वारा क्या होता है? इंसुलिन का सीक्रेशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायबिटीज़ मेलिटस किस किस हार्मोन के कम बनने से होती है?
तो यदि जो है इंसुलिन क्या है, इंसुलिन एक हार्मोन है, और अगर इंसुलिन का जो है, इंसुलिन का, इंसुलिन हार्मोन अगर बॉडी में कम होता है तो उससे क्या होती है, डायबिटीज़ मेलेटस, या इसी को क्या कहा जाता है, मधुमेह कहा जाता है। आदमी के कंठ के किस भाग को एडम्स एप्पल कहा जाता है? तो जो थायराइड उपास्थि होती है उसी को क्या कहा जाता है, एडम्स एप्पल कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि गर्दन में स्थित होती है? तो जो थायराइड ग्लैंड होती है वो क्या होती है, गर्दन में स्थित होती है। आपने देखा होगा कई लोगों को थायराइड की प्रॉब्लम हो जाती है, किसकी कमी से, सॉल्ट की कमी से। शरीर की सबसे बड़ी जो एंडो, एंडोक्राइन ग्लैंड है वो कौन सी है? तो जो थायराइड ग्लैंड है। अब यहाँ पर ये सबसे बड़ी एक्सो या एंडो नहीं पूछा गया है, यहाँ स्पेसिफिक पूछा गया है कि सबसे छोटी जो अंतःस्रावी ग्रंथि है, तो यहाँ पर आंसर लिवर नहीं आएगा, यहाँ आंसर होगा थायराइड ग्लैंड। थायराइड ग्लैंड का स्थान कहाँ पर होता है? तो गले में होता है। थायराइड ग्रंथि के द्वारा कौन सा हार्मोन का सिक्रेशन होता है? वो होता है थायरॉक्सिन हार्मोन। तो थायरॉक्सिन हार्मोन को उत्तेजित करने वाली अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? तो वो कौन सा हार्मोन होगा? Thyroid stimulating हार्मोन। इसको याद रखिएगा, टी एस एच का फुल फॉर्म होता है thyroid stimulating hormone. Next question है, एक विशिष्ट हार्मोन जिसकी कमी से ग्वाइटर या घेंघा रोग हो जाता है, संश्लेषित करने के लिए किस अंतःस्रावी ग्रंथि को आयोडीन की आवश्यकता होती है? तो अगर क्या है ग्वाइटर रोग हो रहा है, मतलब क्या है घेंघा रोग हो रहा है, तो फिर आयोडीन की आवश्यकता होगी किसको सिंथेसाइज करने के लिए, किसकी बॉडी, किसका जो कंसंट्रेशन है वो प्रॉपर करना है, थायराइड का। तो आंसर होगा डी। किसकी कुसक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडेमा रोग हो जाता है? तो ये होगा थायराइड। थायराइड के कारण ही क्या होता है, मिक्सीडेमा रोग हो जाता है। थायराइड ग्रंथि को सामान्यता बनाए रखने के लिए नमक में आयोडीन किस रूप में होना चाहिए? तो नमक में आयोडीन है वो पोटेशियम आयोडाइड के रूप में होना चाहिए। और अगर यहाँ से आपसे पूछा जाए कि नमक का फॉर्मूला क्या होता है, तो सोडियम क्लोराइड नमक का फॉर्मूला होता है। ग्रेव का रोग किसके कारण होता है? तो थायराइड यदि हाइपर एक्टिव हो जाता है, अति सक्रियता हो जाती है थायराइड की, तो ग्रेव का रोग हो जाता है। हार्मोन के किस रूप में कार्य करने वाले प्रोटीन का उदाहरण बताइए। तो हार्मोन प्रोटीन के रूप में कार्य करता है, तो ये ऑक्सीटोसिन, आंसर होगा बी ऑक्सीटोसिन। निम्नलिखित में से हार्मोन, निम्नलिखित हार्मोन में से किसमें आयोडीन होता है? तो अब तो आपको बिल्कुल रट गया होगा कि आंसर क्या होगा, थायरोक्सिन होगा। जब भी आयोडीन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको हमेशा थायराइड, थायरोक्सिन, टीसीएच इन सब का रिलेशन ही आयोडीन से होगा। हार्मोन का उदाहरण है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो अगर आपने इसके पहले वाला क्वेश्चन अच्छे से सुना था तो आप समझ गए होंगे, आंसर होगा ऑक्सीटोसिन। निम्नलिखित में से कौन सा एक एंटी डायूरेटिक हार्मोन है? एंटी डायूरेटिक हार्मोन जो है वो कौन सा होगा? बेसोप्रेशन हार्मोन। मानव के शरीर में निम्नलिखित हार्मोन में से कौन सा रक्त कैल्शियम तथा फॉस्फेट के विनियमन को करता है? जो ब्लड का प्रॉपर सर्कुलेशन हमारी बॉडी में होता है तो उसमें कैल्शियम और फॉस्फेट, फॉस्फेट को क्या है रेगुलेट करने का काम कौन करेगा? वो होगा पैराथायरॉयड हार्मोन। पैराथायरॉयड हार्मोन को ही परावटु हार्मोन कहा जाता है। लड़ो और उड़ो, ये काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है कि लड़ो और उड़ो के नाम से या फ्लाइट ए फियर के नाम से कौन सा हार्मोन जाना जाता है? तो वो होता है एड्रीनेलिन हार्मोन। मानव में निम्नलिखित में से कौन सा आपातकालीन हार्मोन पाया जाता है? तो ये एड्रीनेलिन हार्मोन ही होता है जो आपातकालीन हार्मोन या इमरजेंसी हार्मोन के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि वृद्धावस्था में लुप्त हो जाती है? तो जो थाइमस ग्लैंड होती है ये जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है वैसे वैसे क्या है ये इसकी जो एक्टिवनेस है वो कम होती जाती है और एक समय के बाद ये पूरी तरीके से लुप्त हो जाती है। थाइमस ग्लैंड जिस हार्मोन को पैदा करती है उसे क्या कहा जाता है? उसे थाइमोसिन हार्मोन कहा जाता है। हृदय की धड़कन को उत्तेजित करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो वो है था-, थायरॉक्सिन हार्मोन जो होता है वो क्या करता है? हृदय की धड़कन को उत्तेजित करता है। क्या आप बता सकते हैं जब आप बहुत अधिक खुश होते हैं तो कौन सा हार्मोन रिलीज होता है? जब हम बहुत अधिक खुश होते हैं तब हार्मोन रिलीज होता है, वो होता है डोपामाइन हार्मोन। इसलिए खुश रहिए ताकि आपकी बॉडी में डोपामाइन का कंसंट्रेशन प्रॉपर बना रहे। रक्तदाब का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो ब्लड का जो कंट्रोल होता है, ब्लड प्रेशर का जो नियंत्रण होता है वो कौन सा हार्मोन होता है? तो वो होता है एड्रेनल ग्रंथि। जीवन रक्षक हार्मोन के नाम से किन्हें जाना जाता है? तो चाहे वो एड्रेनल हो, पिट्यूटरी हो, थायराइड हो। सॉरी, यहाँ पर जीवन रक्षक हार्मोन की बात की गई है तो जीवन रक्षक हार्मोन के नाम से जाना जाता है एड्रेनल हार्मोन। निम्नलिखित में से कौन, कौन सी ग्रंथि सेक्स हार्मोन को सिक्रेशन, सिक्रेट करती है? तो जो राइट आंसर होगा वो होगा एड्रेनल ग्लैंड।
मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि है जिसका संबंध शरीर की उत्तेजना से होता है? तो वो होती है एड्रेनल ग्लैंड। जब भी गुस्सा आता है, बहुत अधिक एग्रेशन होता है, तो वो जो एड्रेनल ग्लैंड होती है उसी के कारण होता है। उत्तेजना के समय कौन सा हार्मोन, वही क्वेश्चन फिर से पूछा गया है, एड्रेनल हार्मोन। मानव के शरीर में ताप स्थायी या थर्मोस्टेट होता है, तो यहाँ पर आंसर होगा कि जो तापमान मतलब टेम्परेचर को कंट्रोल करने का काम जो होता है वो हाइपोथैलेमस का होता है। इसको याद रखिएगा, वही वही प्रश्न पूछा गया है इसलिए मैं रिपीट नहीं कर रही हूँ। अश्रु ग्रंथि कहाँ स्थित होती हैं? तो अश्रु ग्रंथि नेत्र गुहा में <coughs> सॉरी आई कैविटी में होती हैं। जब आंसू आते हैं, जब भी आप दुखी होते हैं तो आंसू निकल जाते हैं, तो जो आंसू आते हैं उनमें भी क्या होता है, ग्लैंड होती हैं जिनके कारण आंसू आते हैं। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा लैक्रिमल ग्लैंड। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन स्त्रियों में पाया जाता है? ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पर जो राइट आंसर होगा, पहले ऑप्शन दिए गए हैं आपको, तीन हार्मोन बताए गए हैं, तो राइट आंसर होगा बी, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन जो हार्मोन होते हैं ये दोनों क्या होते हैं, मेल फीमेल हार्मोन होते हैं, और जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है ये मेल हार्मोन होता है। एस्ट्रोजन का स्राव होता है, तो एस्ट्रोजन का स्राव कहाँ पर होता है, ग्रोफियन ट्यूब, ट्यूब के द्वारा होता है। कार्पस ल्यूटियम का स्रावण करता है, तो प्रोजेस्ट्रॉन जो रहता है वो कार्पस ल्यूटियम का स्रावण करता है। तो ये हार्मोन पर बेस्ड कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न थे। I hope यदि आप इतने प्रश्न सॉल्व कर लेते हैं तो हार्मोन से रिलेटेड अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपसे डेफिनेटली बन जाएगा। अगर आपको वीडियो ये प्रोडक्टिव लगता है तो please like share and subscribe. Thank you so much. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।